अध्याय 6 श्लोक 24 भगवत गीता। संकल्पा प्रभवन् कामान् त्यक्त्वा सर्वान् शेष्यत मनसेव इन्द्रियाग्रामं विनियम्य समनततः। अनुवाद। मनुष्य को चाहिए कि संकल्प से उत्पन्न होने वाले संपूर्ण कामनाओं को निशेषता से त्याग कर और मन के द्वारा इंद्रियों के समुदाय को सब ओर से ही अच्छी प्रकार से वश में करके। व्याख्या। इस श्लोक और इसके अगले श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण हमें ध्यान में सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक विचारों से निपटने की एक विधि बता रहे थे। उनका कहना है कि मन को स्वयं में स्थापित रखने के लक्ष्य को पूरा करने के लिए हमें अपने मन को सभी इंद्रिय विषयों से पूरी तरह हटाना होगा तथा इच्छाओं को उनकी जड़ों से नष्ट करना होगा। सभी इच्छाओं का स्वार्थ त्याग कर देना चाहिए। इन इच्छाओं का स्रोत क्या है? इच्छाएं संकल्प से पैदा होती हैं। जब कोई संकल्प शेष नहीं रहता तो वो विचार भी शेष नहीं रहता और तब कोई इच्छा भी नहीं रह सकती है। विवेक और वैराग्य से संकल्प को जड़ से उखाड़ा जा सकता है। इसलिए बिना किसी हिचकिचाहट के सभी इंद्रियों को पूरी तरह से त्याग देना चाहिए। जब कोई इच्छा नहीं होती है तो मन शांत और एकाग्र हो जाता है और उसे स्वयं में विश्राम कराया जा सकता है। इस कारण ध्यान योग के लिए सभी इच्छाओं का त्याग करना आवश्यक है।